Good morning friends, steno help PP में आप सभी का स्वागत है। आज का डिक्टेशन दैनिक जागरण और हिंदुस्तान के एडिटोरियल से लिया गया है। डिक्टेशन स्टार्ट करेंगे ठीक तीन सेकंड के बाद। रेडी स्टार्ट। यह अच्छा हुआ कि संयुक्त राष्ट्र महासभा के चौहत्तरवें अधिवेशन को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ना तो कश्मीर का जिक्र करना जरूरी समझा और ना ही सीधे तौर पर पाकिस्तान का नाम लेना, लेकिन उन्होंने आतंकवाद के खिलाफ एकजुट होने की ज़रूरत को रेखांकित कर परोक्ष तौर पर यह भी स्पष्ट कर दिया है कि वह आतंक के निर्यातक इस पड़ोसी देश की घेराबंदी करना जारी रखेंगे। उन्होंने आतंकवाद के खिलाफ भारत की गंभीरता और आक्रोश को व्यक्त करने के साथ ही विश्व समुदाय को इसके लिए आगाह भी किया कि उसका बिखराव उस खतरे को बढ़ाने का ही काम करेगा, जो मानवता के साथ साथ उन सिद्धांतों के लिए भी चुनौती बन गया है जिनकी रक्षा के लिए संयुक्त राष्ट्र का गठन किया गया। भारतीय प्रधानमंत्री ने आतंकवाद के साथ ही दूसरी बड़ी चुनौती बिगड़ते पर्यावरण की और दुनिया का न केवल ध्यान खींचा, बल्कि प्राकृतिक आपदाओं से मिलकर निपटने की आवश्यकता पर भी बल दिया। इस सिलसिले में उन्होंने वैश्विक सहयोग की एक रूपरेखा भी खींची। यह ठीक वैसी ही पहल है जैसी भारत के नेतृत्व में अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन के रूप में सामने आ चुकी है। इसके जरिए भारत ने ग्लोबल वार्मिंग से निपटने के मामले में दुनिया के सामने जो उदाहरण पेश किया है, उसकी कोई अनदेखी नहीं कर सकता।
भारतीय प्रधानमंत्री ने भारतीय लोकतंत्र की महिमा का बखान करते हुए आम आदमी की ज़िंदगी को बदलने वाली कई सफल योजनाओं का केवल ज़िक्र भर नहीं किया, बल्कि यह भी बताया कि भारत निर्धनता का मुकाबला करने के लिए हर संभव कोशिश कर रहा है और इस संदर्भ में वह दुनिया से सीख लेने और साथ ही उसे दिशा दिखाने के लिए भी तत्पर है। अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर पाकिस्तान की बढ़ती खींच का असर आज सार्क यानी दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन देशों के विदेश मंत्रियों की बैठक में भी देखने को मिला। वहाँ जिस समय भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर अपना शुरुआती बयान दे रहे थे, तब पाकिस्तान के विदेश मंत्री महमूद कुरैशी ने इसका बहिष्कार किया। वह जयशंकर का भाषण खत्म होने के बाद ही बैठक में पहुँचे और यह भी कहा कि जब तक भारत कश्मीर पर अपने फैसले को वापस नहीं लेता, वह किसी वैश्विक मंच पर भारत के साथ नहीं रहेंगे। ज़ाहिर है भारत को वैसा ही जवाब देना पड़ा। जब पाकिस्तानी विदेश मंत्री का भाषण हुआ तो भारतीय विदेश मंत्री वहाँ मौजूद नहीं थे। वैसे एस जयशंकर एक दिन पहले ही यह बयान दे चुके थे कि जब तक पाकिस्तान आतंकवाद का इस्तेमाल अपनी विदेश नीति के औज़ार की तरह करता रहेगा, उसके साथ किसी भी तरह की बातचीत संभव नहीं है। यह पहली बार नहीं है जब पाकिस्तान के रवैये के चलते सार्क अपना अर्थ खोने लग गया हो। 2016 का सार्क सम्मेलन इस्लामाबाद में होना था, लेकिन उसके ठीक पहले उरी में भारतीय सेना के शिविर पर आतंकवादी हमला हो गया। इसके बाद भारत ने घोषणा कर दी कि वह इस्लामाबाद के सार्क सम्मेलन में भाग लेने नहीं जाएगा।
उसके बाद बांग्लादेश, भूटान और अफगानिस्तान भी भारत के समर्थन में आ गए। उन्होंने भी इस्लामाबाद सम्मेलन में शामिल न होने की घोषणा की, जिसके बाद वह सम्मेलन रद्द करना पड़ा था। सार्क का अगला सम्मेलन कोलंबो में इसी साल होना है, लेकिन सार्क जो उम्मीद बांधता था उसकी कमर पाकिस्तान बहुत पहले ही तोड़ चुका है। रही सही कसर इस बार निकल गई जब संयुक्त राष्ट्र अधिवेशन के पहले सार्क देशों ने अपनी बैठक का फैसला किया। स्टॉप। दोस्तों, हमने यह एडिटोरियल डिक्टेशन हिंदुस्तान और दैनिक जागरण दोनों से लिया है और गति को बीच बीच में फ्लक्चुएट किया है। अगर आपने डिक्टेशन लिखा है तो इसका ट्रांसक्रिप्शन जरूर कीजिए, जिसकी पीडीएफ आपको हमारे व्हाट्सएप और टेलीग्राम दोनों ग्रुपों में मिल जाएगी। अगर आप उनसे नहीं जुड़े हैं तो उनकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई है। और विशेष बात, आपको डिस्क्रिप्शन में स्टेनो बिल्ड रूल्स की पार्ट 1 और पार्ट 2 दोनों आपको वीडियोस भी मिलेंगी, आप उन्हें भी जरूर देखिए। Thank you so much, all the best for exams. Please like, share, subscribe our channel. Thank you.